बच्चों? 4.2 हो गई फिनिश, कंप्लीट हो गई है। अब आ जाओ नेक्स्ट एक्सरसाइज पे, ठीक है। अच्छा बच्चों देखना बच्चों 4.3 का फर्स्ट डिलीट हो गया है, कंप्लीटिंग द स्क्वायर। तो मैं यहाँ पे वो चीजें बता देता हूँ तुम्हें, आप सभी को, जो चीजें डिलीट हो गई है। तो एक्सरसाइज 4.3 का फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 के ऑल पार्ट, ठीक है। और देन उसके बाद आपका आ जाता है एग्जाम्पल, ये आप डिलीट कर देना, एग्जाम्पल 7 8 9 ये डिलीट हो गया, that is the completing the square. और ये आपके सिलेबस में नहीं है, पता चल रहा है आप करे जा रहे हैं, ठीक है। अब आ जाओ, अब यहाँ पे बच्चों हमें बोल रखा है find the root of quadratic equation, quadratic equation के रूट्स फाइंड आउट करने, ठीक है। तो मैं आपको एक रफली आइडिया दे देता हूँ। तो यहाँ पे हमने एक चीज सीखी थी भाई, Quadratic Equation का रूट फाइंड आउट करने के लिए पहले तो हमें डी निकालना आता है, जो, जो कि हमें डिस्क्रिमिनेटेड मेथड बोलते हैं, जिसे डिस्क्रिमिनेटेड मेथड। तो डी इक्वल टू हमारे क्या होता है भाई, बी स्क्वायर माइनस में फोर ए सी, ठीक है। फिर हमें रूट्स निकालना, तो हमने अल्फा सीखा था, माइनस का बी प्लस रूट में डी अपॉन में टू ए, एक तो ये था। देन दूसरा रूट हम निकालते थे बीटा इक्वल टू माइनस का बी माइनस का रूट डी, बीच में माइनस आ जाता है, अपॉन में टू ए, ठीक है। इस मेथड से हम निकालेंगे। और ये हम क्या करते थे, ए का स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी, ए एक्स का स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी, ठीक है। उस फॉर्म को हम चेंज करते थे इसके अंदर बकायदे, ठीक है। अब हम यहाँ पे देखते हैं, तो यहाँ पे ए की वैल्यू क्या है बच्चों 2, और बी की वैल्यू क्या है माइनस का 7, और सी की वैल्यू क्या है 3। तो हम रूट निकालते हैं, इसे आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप करते हैं भाई, d इक्वल टू बी का स्क्वायर, तो माइनस सेवन का स्क्वायर माइनस में फोर ए सी, ए क्या है मेरा 2 और सी क्या है मेरा 3, तो डेट मीन्स ये हो जाएगा हमारा सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन माइनस में फोर टू जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, डेट मीन्स मेरा डी इक्वल टू कितना आ जाएगा बच्चों, डी निकल के आ जाएगा मेरा 5 माइनस, और यहाँ पे हो जाएगा मेरा 4 में से 2 25, तो डी विल बी मेरा 25, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, रूट्स निकालने। भाई रूट्स निकालते हैं हम, तो अल्फा इक्वल टू माइनस का बी, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, डेट इज 7 प्लस में अच्छा रूट का डी 25 अपॉन में टू ए, तो टू टू जो फोर, डेट मीन्स हो जाएगा हमारा 7 प्लस में 5 अपॉन में 4, डेट मीन्स मेरा क्या हो जाएगा 12, 12 को 4 से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा 3, और दूसरा क्या हो जाएगा हमारा जो बीटा है इक्वल टू सेवन माइनस में फाइव अपॉन में फोर, डेट मीन्स हमारा हो जाएगा टू अपॉन में फोर, डेट मीन्स हमारा हो जाएगा वन अपॉन में टू। तो बीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी बाय वन अपॉन में टू, ठीक है। तो ये चीजें आई समझ बच्चों, they are the roots, roots of the quadratic equation formula, ठीक है। तो ये चीजें आई थिंक आपको चीजें समझ में आ गई होगी। ओके ठीक है बच्चों, तो मेरे ख्याल से आपको चीजें समझ में आ रही हैं धीरे धीरे। भाई इतनी मेहनत करिए, चीजें समझ में तो आनी चाहिए। हाँ बच्चों, हाँ बस पुष्पा का एक ही डायलॉग याद रखना, झुकेगा नहीं, ठीक है। मैं इसको रफ करता हूँ, फिर मैं आता हूँ थर्ड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन आपका होमवर्क है, ठीक है बच्चों, सेकंड क्वेश्चन आपका होमवर्क है। हाँ यार इसमें एक और है, इरेज ऑल इनको, अरे मैं फालतू में क्वेश्चन, ठीक है। हाँ अब देखना बच्चों, ये आपका होमवर्क है, आप comment सेक्शन में बताना इसका आंसर कितना आएगा, आप बताना जरूर बच्चों, ठीक है। अब आ जाओ यहाँ पे, मेरा ए क्या है इस क्वेश्चन में, थर्ड क्वेश्चन में आ जाओ, ए इक्वल टू मेरा फोर है भाई, b equal to four root three है और सी इक्वल टू हमारा थ्री है। अब हम आज, अब हम करते हैं, हम अब डायरेक्ट करते हैं बच्चों भाई, अल्फा इक्वल टू माइनस का बी, माइनस का बी, माइनस का बी, तो माइनस का फोर रूट थ्री प्लस में रूट डी, अच्छा डी के अंदर होता ही क्या था, बी का square, that means four root three का स्क्वायर, बी का स्क्वायर माइनस में फोर ए सी, मैं ना दूसरा कलर यूज करता हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो, माइनस का फोर ए सी, तो फोर मल्टीप्लाई ए क्या है फोर मल्टीप्लाई सी क्या है मेरा थ्री, क्या बात है, अपॉन में टू ए, टू ए, ए क्या है मेरा फोर, तो अल्फा इक्वल टू माइनस में फोर रूट थ्री प्लस में बच्चों फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, फोर फोर जा सिक्सटीन, भाई जीरो आ गया मेरा, रूट के अंदर जीरो, क्या करें भाई जीरो ही हो जाएगा, तो प्लस है बीच में, ठीक है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो मैं यहाँ पे प्लस जीरो लिखने से अच्छा है मैं माइनस फोर रूट थ्री लिखता हूँ, और यहाँ पे क्या हो जाएगा एट, क्या बात है, आई चीज समझ में। तो ये मेरा हो जाएगा फोर टू चार, तो अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों माइनस रूट थ्री अपॉन में टू। ओहो बीटा, भाई बीटा भी यही आएगा, कहीं पता चले तुम सॉल्व करते जा रहे हो, क्योंकि माइनस है, माइनस के बाद जीरो है तो माइनस से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो बीटा इक्वल टू माइनस में रूट थ्री अपॉन में टू। कहीं सॉल्व करे जा रहे हो बच्चों यार, इसको भी सॉल्व नहीं करना, ठीक है। तुम्हारा ये भी हो गया, ठीक है, जो तुम्हें थोड़ा मुश्किल लगता था। देन उसके बाद तुम्हारा ये बच्चों, ये तुम कर लोगे, आई थिंक ये चीजें हो जाएँगी। अब आ जाओ नेक्स्ट पे। हाँ ये बड़ा मुश्किल है बच्चों, ऐसे क्वेश्चन बड़े मुश्किल होते हैं। देखना फर्स्ट, x minus one by x equal to three. इसको हम करते हैं एलसीएम लेते हैं तो ये हो जाएगा x का स्क्वायर माइनस में वन अपॉन में x equal to three. That means हमारा यहाँ पे x का स्क्वायर माइनस का one equal to three x, इसको यहाँ बुला लेते हैं तो हो जाएगा x का स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स माइनस का one equal to zero. That means हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, अच्छा बच्चों यहाँ पे ध्यान से देखना, ध्यान से देखना बच्चों, तो यहाँ पे एक तरीके से देखा जाए हमें रूट्स निकालने, तो अब इसमें वो फॉर्मूला मत लगा देना, पता चला मिडिल टर्म स्प्लिट लगाए जा रहा हो, ठीक है, और वो लगेगा भी नहीं। तो यहाँ पे हमारा a इक्वल टू कितना हो जाएगा वन एंड b इक्वल टू कितना हो जाएगा माइनस का थ्री और c इक्वल टू माइनस का वन। ओ भाई साहब, ठीक है, अब मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ बच्चों, देखो अल्फा इक्वल टू माइनस का b, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा थ्री, प्लस में रूट में b का स्क्वायर नाइन माइनस में फोर ए सी, तो माइनस सी में माइनस लगा हुआ है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा फोर ए सी, तो फोर अपॉन में टू ए, तो टू ही हो जाएगा, ठीक है। सेम मैं बीटा का भी कर देता हूँ यहीं पे साथ में, थ्री माइनस में रूट में नाइन प्लस में फोर, डी तो सेम ही रहेगा, कहीं डी भी कर रहे हो, ये मेरा बीटा है। तो पहला रूट कितना हो जाएगा भाई थ्री प्लस में रूट में थर्टीन अपॉन में two, then beta equal to कितना हो जाएगा थ्री माइनस में रूट में थर्टीन अपॉन में टू। दोनों रूट्स निकाल लेते हैं, निकल गए मेरे चीजें, चीजें समझ में आ गई, ठीक है बच्चों। आई थिंक ये चीजें आपको समझ में आई होगी। अब आ जाओ इसी का सेकंड पार्ट, अब आ जाओ इसी का सेकंड पार्ट, ठीक है, ये नोट कर लिया आपने इसी का सेकंड पार्ट। मैं इसको इरेज करता हूँ, इसका ना स्क्रीनशॉट ले लेना बच्चों, ठीक है। अब आ जाओ बच्चों, देखना भाई इसको करता हूँ तो एलसीएम लेना मैंने बताया था बच्चों, बिल्कुल सर आपने बिल्कुल बता दिया। x plus four x minus seven, sir x plus four same है तो यहाँ आ जाएगा x minus x minus seven multiply by one, तो x माइनस सेवन, बीच में माइनस है माइनस लगाओ, x माइनस सेवन सेम है सर क्या आ जाएगा x प्लस फोर। सर हमें चीजें समझ में आ रही हैं। अब हम खोलेंगे, यहाँ पे ब्रैकेट खोल देंगे, x माइनस सेवन माइनस में x माइनस का फोर अपॉन में मल्टीप्लाई करें तो बच्चों ध्यान से देखना, यहाँ पे एक प्रॉपर्टी लगती है, इसके लिए इतना मुश्किल, इसके लिए इतना पापड़ मत बेलना। तो हमेशा याद रखना x प्लस ए और x प्लस बी की प्रॉपर्टी है जब आपस में मल्टीप्लाई होते हैं तो मेरा क्या होता है, x का स्क्वायर प्लस में a plus b x plus में a इंटू में b। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, x का स्क्वायर a प्लस बी, अब यहाँ पे माइनस का सेवन बढ़ा है तो माइनस का थ्री एक्स हो जाएगा भाई, a प्लस बी, तो अगर फोर प्लस में माइनस का सेवन करेंगे तो फोर माइनस का सेवन हो जाएगा, तो माइनस का थ्री हो जाएगा थ्री एक्स। अब a इंटू बी माइनस का सेवन इंटू में माइनस इंटू इंटू में फोर, तो सेवन फोर या ट्वेंटी एट, लेकिन माइनस का ट्वेंटी एट। ओहो क्या बात है सर, इतना इजी हो जाएगा क्या? ये से ये कैंसिल, माइनस का इलेवन अपॉन में एक्स का स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स माइनस का twenty eight equal to eleven upon में सेवन। हाँ बच्चों ये इलेवन से इलेवन काट दो, अब मेरा क्या बचा, माइनस का एक्स का स्क्वायर, यहाँ वन बचा, यहाँ पे वन माइनस का वन बचा, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, एक्स का स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स माइनस का twenty eight equal to minus का सेवन। आई चीज समझ में आ गई बच्चों, चीजें समझ में आई थिंक आ गई होंगी। हम्म। बच्चों आई चीज समझ में, ठीक है। अब आ जाओ, मैं इसको यहाँ बुलाता हूँ, तो x का स्क्वायर इसको माइनस का थ्री एक्स, देन उसके बाद हमारा क्या हो जाएगा, माइनस का माइनस का ट्वेंटी वन इक्वल टू जीरो। ठीक है, अब ये कर लोगे बच्चों, इसके बाद तुम कर लेना बच्चों, ठीक है, कुछ तुम भी करा करो, आंसर दिया करो, ठीक है, ओके। हाँ तो बच्चों ये वर्ड प्रॉब्लम दोबारा आ गई है। अच्छा एक चीज देखना बच्चों, अब ये कईयों को बड़ा मुश्किल लगता है, मैं डायग्राम बना के इतना इजी कर दूँगा सर आपका डायग्राम, हाँ हाँ बच्चों डायग्राम, डायग्राम से बिल्कुल इजी कर दूँगा। देखना, sum of reciprocal of Rahman's age in year three, three year ago and five year from now is one by third, ठीक है, फाइंड हिज प्रेजेंट एज। अरे फिर से यहाँ तो तीनों कंडीशंस है, प्रेजेंट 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 एज, रहमान की प्रेजेंट एज, अरे रहमान तो लिख दूं मैं, रहमान, हाँ, प्रेजेंट एज किसकी, रहमान की, रहमान, ठीक है, रहमान की प्रेजेंट एज है। अब थ्री ईयर एगो मतलब पास्ट, ठीक है, okay. Three year from now मतलब फ्यूचर। बच्चों कॉपी होंगे ये जब वीडियो अपलोड होगी। ठीक है सर, हम समझ गए। ठीक है, आई जे समझ में। अब क्या करते हैं बच्चों, इसने प्रेजेंट एज पूछी है ना, तो मतलब पूरा क्वेश्चन किससे डिपेंड है, प्रेजेंट एज पे। ओहो, तो लेट यहाँ पे बच्चों, let present age of Rahman, Rahman be X, past की एज को लिख सकते हो एगो भी। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, let, let Rahman age, let Rahman age, पीछे जा रहे हैं तीन साल, तो आज की एज से, अभी तुम्हारी एज दस साल है मान लो, नहीं अभी कितनी होगी, टेंथ क्लास में हो तो फिफ्टीन, तो तीन साल पहले कितनी होगी भाई, तीन साल पहले माइनस करूँगा ना, अगर अभी तुम्हारी फिफ्टीन है तो कितनी हो जाएगी, बारह, माइनस करूँगा तो let Rahman age three year ago. कितना इजी हो गया सर, इजी हो, बिल्कुल इजी हो गया भाई। पहले रहमान की अभी की एज क्या है, एक्स है, उसमें से तीन साल पीछे चले जाएँगे तो एक्स माइनस थ्री। क्या बात है सर, आपने तो बिल्कुल इजी कर दिया। ठीक है, अब फाइव ईयर फ्रॉम नाउ, अभी के एज से, let Rahman age five year from now, तो कितनी हो जाएगी भाई, अब के बाद से पाँच साल प्लस कर दूं ना अभी के एज से, भाई अभी तुम्हारी एज, अभी तुम्हारी एज कितनी है, पंद्रह, दो तीन साल बाद कॉलेज के फर्स्ट ईयर में हो जाओगे, है ना, किसी अच्छे कॉलेज में, डीयू के किसी अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा भाई, नॉर्थ कैंपस में, तो कितनी एज हो जाएगी, एटीन। ओके सर, हाँ सर, सेवनटीन भी हो सकती है, किसी ने एज कम करवाई होगी, तो एक्स प्लस फाइव। ओके, अब इसने क्या बोल रखा है, sum of reciprocal of Rahman's three year ago, इसका रेसिप्रोकल, भाई एक्स का रेसिप्रोकल क्या, क्या होता है, वन बाई एक्स, वाई का रेसिप्रोकल वन बाई वाई। ठीक है, तो किसके किसका sum, three year, three year ago and five year from now, बच्चों इन दोनों का सम का रेसिप्रोकल, तो एक्स माइनस थ्री का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, वन अपॉन में एक्स माइनस थ्री प्लस में वन अपॉन में एक्स प्लस फाइव। क्या बात है सर जी, उसका सम कितना दे रखा है बच्चों, वन बाय थ्री। सर इतना इजी था, अरे बिल्कुल बच्चों, ये पता नहीं भाई कई टीचर्स करवाते रहते हैं। अगर हम देखो बच्चों, अगर हम डायग्राम बनाते हैं, देखो कितने अच्छा, और तुम्हारा क्या होगा, टीचर भी खुश हो जाएगा। इस टाइप से सॉल्यूशन दो तुम। अभी जो सीबीएसई बोर्ड एग्जाम आ रहा है आपका, आपने अगर टेंथ में इस टाइप से लिखा तो एक तो उसका टाइम बचेगा भाई, टाइम बचेगा, डायग्राम बना रहे हो तुम, तुम्हारे, तुम्हें ज्यादा अच्छी तरीके से क्वेश्चन समझ में आएगा, ठीक है। अब हम इसके एलसीएम लेते हैं, बिल्कुल भाई x minus three, x plus five, x minus three same same sir, x plus, x plus five को वन से मल्टीप्लाई कर देंगे एक्स प्लस फाइव। आपने ऐसा तरीका बता दिया, अब हम एलसीएम करना नहीं, एलसीएम सिखाना, सिखाएँगे सबको, हैं, ठीक है। एक्स प्लस फाइव, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा x minus three equal to one by three, ठीक है। हमने क्या करा भाई, यहाँ पे टू एक्स हो गया, टू एक्स प्लस में टू अपॉन में मल्टीप्लाई करा एक्स का स्क्वायर। अभी मैंने क्या बताया था बच्चों, ये क्या होता है, अभी मैंने एक प्रॉपर्टी बताई थी एक्स प्लस ए, दोबारा देख लो, दोबारा बता रहा हूं मैं, x plus b equal to क्या होता है, एक्स का स्क्वायर प्लस में ए प्लस बी, ये नाइन्थ का है प्लस में ए बी, ठीक है, नाइन्थ का एट्थ का है बच्चों ये, ये जो कॉन्सेप्ट है। तो हम एक तरीके से देखा जाए यहाँ पे ए की जगह पे क्या है माइनस थ्री और फाइव, तो अगर करते हैं इन दोनों को प्लस करते हैं, माइनस थ्री प्लस का फाइव तो कितना हो जाएगा, प्लस का टू, तो टू एक्स हो जाएगा, और माइनस का थ्री इंटू में फाइव माइनस का fifteen equal to one by three. Cross multiply करते हैं तो हो जाएगा हमारा सिक्स एक्स प्लस में सिक्स इक्वल टू एक्स का स्क्वायर प्लस में टू एक्स माइनस का फिफ्टीन। इस सबको इधर ले आते हैं तो ये हो जाएगा जीरो इक्वल टू एक्स का स्क्वायर, यहाँ पे हो जाएगा माइनस का, यहाँ पे माइनस तो माइनस का, और यहाँ पे माइनस तो माइनस का हमारा ट्वेंटी। बच्चों अब ये तुम कर लेना अच्छे से, ठीक है, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ठीक है, तो अपना कर लेना और मुझे एज बताना comment सेक्शन में बता के अच्छे से, ठीक है, मुझे चाहिए वो comment सेक्शन में बताना भाई रहमान की एज कितनी है अभी, हाँ अपनी एज में बता देना, बता देना, ठीक है। अब आ जाओ बच्चों, ठीक है, तो बच्चों चीजें समझ में आ रही है, बिल्कुल समझ में आ रही होंगी यार, मैं समझा रहा हूँ समझ में नहीं आएगी। In a class test the sum of Shefali marks, Shefali's marks in mathematics and English, दोनों को मिला के, एंड का मतलब होता है बच्चों दोनों, is thirty. If she got two marks more in mathematics, अगर उसके दो मार्क्स ज्यादा हो जाते हैं मैथमेटिक्स में आ जाते और थ्री मार्क्स कम आ जाते, the product of their marks would have been दो सौ दस। अगर ऐसा हो जाता, अगर ऐसा हो जाता तो दो सौ दस मार्क्स हो जाते हैं। मतलब अगर मैथ्स में दो नंबर ज्यादा इंग्लिश में दो नंबर, तीन नंबर कम, वेरी गुड। हम मैथ्स पढ़ रहे हैं, मैथ्स को आगे बढ़ाएँगे, हाँ भले इंग्लिश में फेल हो जाए, ठीक है। If she got two marks more in maths और थ्री मार्क्स लेस इन इंग्लिश, नहीं बच्चों वैसे बोर्ड में सबके मार्क्स मायने रखते हैं तो ठीक है, ये जस्ट जोक था, जोक का पार्ट, ठीक है। कहीं पता चले तुम मैथ्स पे ज्यादा सीरियस हो जाओ, मैथ्स में हंड्रेड और बाकी सब में जीरो, नहीं नहीं ऐसा नहीं करना। The product of their marks would have been दो सौ दस, उनके मार्क्स कितने, उनका प्रोडक्ट कितना हो जाता है दो सौ दस। Find her marks in two subjects, भाई पूरा तो दे दिया क्वेश्चन में, ठीक है। लेट देखो बच्चों दो सब्जेक्ट के मार्क्स कितने दे रखे हैं, मार्क्स कितने दे रखे हैं, डेट इज हमारा थर्टी, दो सब्जेक्ट के मार्क्स हैं, तो मैं किसी का भी मान लूं, अच्छा चलो मैं मैथ्स के मान लेता हूँ, मैथ्स के नहीं पता मुझे, ठीक है, मैथ्स के कितने एक्स हैं। Let the marks in maths, in maths, maths be x. बड़ा दुख हो रहा है मैथ्स के मार्क्स नहीं पता, कोई दिक्कत नहीं, मैथ्स हम करके मैथ्स के मार्क्स निकाल लेंगे, ठीक है, मैथ्स को सॉल्व करके मैथ्स, भाई मैथ्स हम सीख किस लिए रहे हैं, हम निकालेंगे, ठीक है। अगर हम बोलते हैं let the marks in maths be x, अरे जब दो सब्जेक्ट मिला के तुम्हारे थर्टी मार्क्स हैं, एक एक सब्जेक्ट में फोर्टीन है तो दूसरे में कितने हैं सिक्सटीन, हाँ वहाँ तो कर लोगे, लेकिन एक सब्जेक्ट के एक्स हैं तो दूसरे सब्जेक्ट में दोनों को मिला के थर्टी है, एक सब्जेक्ट में एक्स है तो दूसरा कितना हो जाएगा, अरे थर्टी माइनस एक्स, इतना तो करना सीखो यार, ठीक है। Then, then marks in English, भाई इंग्लिश में मार्क्स कितने हैं, बी इंग्लिश में कितने हैं, दोनों मिला के थर्टी, इंग्लिश में क्या है मैथ्स का माइनस कर दो, थर्टी माइनस एक्स, ठीक है, आई चीज समझ में। अच्छा अब इसने क्या बोल रखा है, बोला क्या है इसने, बोल रखा है इफ सी गॉट, अगर she got two marks more in maths, भाई एक तरीके से देखा जाए अगर इसको स्टेप से करना है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, मैं पहले लिख देता हूं, if she got two marks, two more marks, two more marks in math, अगर उसके मैथ्स में दो नंबर ज्यादा आ जाते, पहले कितने आए थे एक्स आए थे, दो नंबर ज्यादा, तो कितने हो जाएँगे एक्स प्लस में टू। ओहो चीजें समझ में आई बच्चों। And three marks less in English, English में तीन कम हो जाते हैं, and three marks less in English, English में तीन कम हो जाएँगे, हाँ मैथ्स में नहीं होने का देंगे हम, तो कितने हो जाएँगे भाई इंग्लिश में पहले कितने मार्क्स थे thirty minus x, thirty minus x से मैं तीन और माइनस कर देता हूं तो मेरा कितना हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन माइनस में एक्स। क्या बात। अब आ जाओ बच्चों, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोल रखा है उसने, प्रोडक्ट ऑफ देयर मार्क्स। अब जो ये मार्क्स निकल के आए हैं ना इनके, इनके प्रोडक्ट कितना दे रखा है, नए मार्क्स जो निकल के आए, जो मैथ्स में बढ़ने के बाद, इंक्रीज होने के बाद और इंग्लिश में डिक्रीज होने के बाद हुए, इनका प्रोडक्ट कितना दे रखा है 210। तो डेट मीन्स हमारा x plus two multiply twenty seven minus x equal to कितना हो जाएगा मेरा 210। मल्टीप्लाई करें इसे, मल्टीप्लाई कर दें तो ये हमारा कितना हो जाएगा बच्चों। अगर मैं इसको ना इजी वे में करता हूँ तो देखना कैसे हो जाएगा। मैं इसमें से लेता हूँ बच्चों माइनस कॉमन, तो हो जाएगा x plus two, minus common है तो माइनस इधर लगा देता हूँ बच्चों, तो हो जाएगा x माइनस में ट्वेंटी सेवन इक्वल टू दो सौ दस। अब आ जाओ, तो एक तरीके से देखा जाए ये मेरा क्या बन गया, a प्लस बी और a, a plus, x plus A और x प्लस बी की प्रॉपर्टी बन गई। हम डायरेक्ट करेंगे, सर आपने बता दिया, हम अब बिल्कुल शेर बन के चुके हैं। X का स्क्वायर, ठीक है, a प्लस बी तो ट्वेंटी माइनस का ट्वेंटी सेवन प्लस का टू कितना हो जाएगा, माइनस का twenty five x, okay. Then उसके बाद कितना हो जाएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो इन ट्वेंटी माइनस का ट्वेंटी सेवन मल्टीप्लाई टू तो माइनस का हमारा कितना हो जाएगा फिफ्टी फोर इक्वल टू दो सौ दस, ठीक है। ये माइनस इधर शिफ्ट कर देंगे, इस माइनस के दो सौ दस को दे देंगे तो हो जाएगा हमारा x का स्क्वायर माइनस का ट्वेंटी फाइव एक्स माइनस का फिफ्टी फोर इक्वल टू दो सौ दस माइनस का, इसको इधर बुला लेंगे, आ जाओ बच्चों, x का स्क्वायर माइनस का ट्वेंटी फाइव एक्स, ये प्लस का हो जाएगा तो माइनस का फिफ्टी फोर, तो ये हो जाएगा हमारा जीरो, तो ये हो जाएगा हमारा x का स्क्वायर माइनस का ट्वेंटी फाइव एक्स, ठीक है, हमारा हो जाएगा प्लस का one fifty six equal to zero. अच्छा मैं अपनी शक्ल ऊपर कर देता हूँ बच्चों, ठीक है, कलर चेंज करता हूँ मैं ताकि आप बोर ना हो, इसलिए मैं कलर चेंज कर रहा हूँ। तो ये बच्चों यहाँ पे हो जाएगा x का स्क्वायर माइनस के दो फैक्टर्स निकालेंगे, तो याद रखना भाई दो फैक्टर्स कौन कौन से हो जाएंगे, थर्टीन और ट्वेल्व, तो माइनस का थर्टीन एक्स माइनस का ट्वेल्व एक्स प्लस का one fifty six equal to zero. तो यहाँ पे हो जाएगा, हम कॉमन लेंगे तो x माइनस में थर्टीन और यहाँ पे माइनस का ट्वेल्व कॉमन ले लेंगे, तो x माइनस का थर्टीन इक्वल टू जीरो। तो एक बार x minus thirteen equal to zero आ जाएगा और एक बार x minus twelve equal to zero हो जाएगा। तो एक बार x इक्वल टू थर्टीन आ जाएगा, एक बार x इक्वल टू ट्वेल्व। सर क्या करें हम बच्चों, दोनों में से, दोनों में से कुछ भी उठा के डाल लो, ठीक है। तो आंसर कितना हो जाएगा तुम्हारा, आंसर कितना हो जाएगा, अब उठा के डालो भाई, ट्वेल्व अगर हो गए, अगर उसके मार्क्स हम मैथ्स में बारह ले लेते हैं तो इंग्लिश में कितने हो जाएंगे, इंग्लिश में थर्टी माइनस ट्वेल्व तो हमारा हो जाएगा एटीन। अगर उसके मैथ्स में हम मार्क्स थर्टीन ले लेते हैं तो इंग्लिश में कितने हो जाएंगे, माइनस करेंगे तो हमारे कितने हो जाएंगे, ओहो, ठीक है, आई चीज़ समझ में, एक तरीके से अच्छी से चीज़ें समझ में आ गई। अगर हम थर्टीन लेते हैं तो हमारा कितना हो जाएगा, सेवनटीन, ठीक है। तो ये है बच्चों मार्क्स, आई चीज़ समझ में। आई होप आपने अच्छी तरीके से समझ लिया होगा इस क्वेश्चन को। तो बच्चों देख रहे हो यहाँ पे डायगोनल ऑफ रेक्टेंगुलर फील्ड हमें कितना दे रखा है, सिक्सटी, ठीक है। बच्चों पहले रेक्टेंगुलर फील्ड बना लें हम, हमारे कई कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएँगे। ये रेक्टेंगुलर फील्ड है, हाँ, अब हम इसमें बनाते हैं डायगोनल, हाँ, ये डायगोनल है मेरा। तो डायगोनल कितना दे रखा है हमें, sixty metre more than shorter side is thirty metre. अरे अरे पहले जैसा क्वेश्चन है, more than the shorter side, find the side of the, find the side of the field. अच्छा बच्चों यहाँ पे आ जाओ मैं अपनी, ठीक है, यहाँ पे मैं लेता हूँ ये रहा, ठीक है। Diagonal of rectangular field is sixty metre more than shorter side. अब शॉर्टर साइड कौन सी दिख रही है मुझे, ये ले लूं, ये इस पे डिपेंड है ना डायगोनल, ठीक है। If longer side is thirty metre more than shorter side, ठीक है, longer side is thirty metre more than shorter side, तो एक तरीके से देखा जाए मेरे को, मैं शॉर्टर साइड को ही एक्स ले लेता हूँ, मतलब लॉन्गर साइड डायगोनल किस पे डिपेंड है, तीन साइड है ना, तो ये डिपेंड किस पे है, ये सारे शॉर्टर साइड पे, तो शॉर्टर साइड को मैं एक्स ले लेता हूँ। ओके, चीजें समझ में आ रही हैं, ओके सर। तो हमारा लॉन्गर साइड ये होगी, लेंथ ब्रेथ, तो ब्रेथ को हमने एक्स ले लिया, लॉन्गर साइड को हम क्या ले लेंगे, एक्स प्लस में, क्योंकि इसने क्या बोल रखा है, एक्स प्लस में थर्टी मीटर, और जो हमारा डायगोनल है रेक्टेंगुलर फील्ड का, वो हमें शॉर्टर साइड से कितना है, सिक्सटी ज्यादा, तो भाई शॉर्टर साइड तो एक्स है प्लस में सिक्सटी, मेरे पास तीनों साइड आ गई, बिल्कुल आ गई है, वेरिएबल के साथ आई है, मतलब एक्स के साथ आई है, ठीक है। Let, let shorter side be x, ठीक है, फिर longer side, longer side be x plus thirty, और diagonal, diagonal of rectangular field, rectangular field equal to कितना हो जाएगा बच्चों, एक्स प्लस सिक्सटी। सर हमें समझ में आ गया, ये कुछ पहले जैसे क्वेश्चन सा लग रहा है जो हमने फोर पॉइंट वन में करी थी। तो बच्चों यहाँ पे फिर से पाइथागोरस थ्योरम आ जाएगी रेक्टेंगुलर फील्ड के अंदर, तो x प्लस सिक्सटी डायगोनल का स्क्वायर जो कि हाइपोटेनस है इक्वल टू एक्स का स्क्वायर प्लस में x plus sixty, x plus thirty का होल स्क्वायर, ठीक है। तो एक तरीके से देखा जाए भाई, मेरा इसको खोलूँगा तो ए का स्क्वायर प्लस में वन ट्वेंटी एक्स प्लस में थ्री सिक्स डबल जीरो ए का square plus two A B plus में बी का स्क्वायर इक्वल टू ए का स्क्वायर प्लस में एक्स का स्क्वायर प्लस में हमारा क्या हो जाएगा ये सिक्सटी एक्स प्लस में नाइन हंड्रेड। आई चाहिए समझ में? तो एक एक्स से एक एक्स कट गया बच्चों, ठीक है, एक एक्स से एक एक्स काट दिया मैंने। अब आ जाओ नेक्स्ट जो हम सॉल्व करेंगे, तो इन सबको इधर भेज देते हैं, तो ये हो जाएगा एक्स का स्क्वायर, ये माइनस का ट्वेंटी एक्स इधर आएगा और यहाँ पे प्लस का सिक्सटी पहले से है, तो माइनस का सिक्सटी एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब ये आएगा बच्चों माइनस का थ्री सिक्स डबल जीरो यहाँ पे आएगा और प्लस का नाइन हंड्रेड पहले से, तो माइनस का टू सेवन डबल जीरो हो जाएगा, इक्वल टू जीरो। आगे चीज समझ में, ठीक है। अब यहाँ पे बच्चों इसके फैक्टर्स तो किससे किससे होंगे भाई, एक तरीके से देखा जाए एक्स का स्क्वायर माइनस में नाइन्टी एक्स प्लस में थर्टी एक्स माइनस का two seven double zero equal to x ninety आएगा, और एक बार x equal x equal to मेरा नाइन्टी आएगा, और एक बार x equal x equal to मेरा नाइन्टी आएगा, और एक बार x equal x equal to मेरा नाइन्टी आएगा, और एक बार x equal x equal to मेरा नाइन्टी आएगा, और एक बार x equal x equal to मेरा नाइन्टी आएगा, और एक बार x इक्वल टू माइनस का थर्टी। आपका भी यही आया तो comment सेक्शन में जरूर बताए बच्चों, comment सेक्शन में जरूर बताइए, ठीक है। इससे क्या होता है बच्चों कि आपकी ना प्रैक्टिस हो जाती है साथ साथ में। आपको ये लगता होगा ना प्रैक्टिस इज मस्ट, मैथ्स में प्रैक्टिस बड़ा इंपॉर्टेंट है, और खासकर ऐसे क्वेश्चंस जिसमें आपको परेशानी होती है उनको जरूर इस टाइप से सॉल्व करके comment सेक्शन में जरूर बताइए, आपकी प्रैक्टिस भी होती जा रही है साथ में, ठीक है। और आपने अगर कुछ नए कॉन्सेप्ट्स भी सीखे हैं तो उसको भी जरूर बताइए, मेंशन करिए, और जितना से जितना हो सकता है इसको शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए भाई, ताकि मैं भी आपको नई नई चीजें सिखाऊं, औरों को भी पता चले, ठीक है। और मेरे को भी थोड़ा मोटिवेशन सी फील हो, आई चीज समझ में, ठीक है। अब आ जाओ बच्चों, तो एक तरीके से देखा जाए मेरी शॉर्टर साइड कितनी हो जाएगी 90, लॉन्गर साइड कितनी हो जाएगी 90 प्लस में 30 120, और देन उसके बाद मेरी डायगोनल कितना का हो जाएगा, हाइपोटेनस कितने का हो जाएगा 90 प्लस में हमारा 60 150 हो जाएगा। बच्चों कुछ चीजें देख रहे हो तुम, एक तरीके से देखा जाए यहाँ पे फिर से क्या बन रहा है, एक तरीके से देखा जाए ट्रिपलेट्स बन रहे हैं। अगर हम जीरो जीरो हटा दें, ये जीरो जीरो फालतू के जो है, तो हमारा ट्रिपलेट्स बन रहे हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब आ जाओ बच्चों, ये क्वेश्चन बिल्कुल बच्चे सा क्वेश्चन है, ध्यान से देखना, बच्चों जैसा। डिफरेंस ऑफ, अरे सर ये तो बड़ा बहुत बड़ा बड़ा तब बताते हैं हमारे स्कूल में, समझ लेना बच्चों भाई स्कूल में बताते होंगे थोड़ा अपना, अब थोड़ा बेसिक्स हम यूज करेंगे इसमें, ज्यादा कुछ ऐसा यूज नहीं करेंगे, बेसिक्स, बेसिक्स से ही क्वेश्चन कितना आसान हो जाएगा देखना। Difference of square of two number is 180, भाई दो नंबर का स्क्वायर का डिफरेंस वो हमारा 180 है, कितना हो जाता है हमारा 9, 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 कितना हो जाता है हमारा देखा जाए तो सेवन इस टाइप से दे रखा है, difference of square of two number is 180, square of smaller number is 8 time the large number. बच्चों स्मॉलर नंबर किस पे डिपेंड है, लार्जर नंबर पे। तो लेट, लेट हमारा लार्जर नंबर, लार्जर नंबर, सर अभी आपने बताया था, let larger number be x, larger number को हमने क्या ले लिया, एक्स ले लिया, ठीक है सर हम समझ गए, ठीक है। अब इसने क्या बोल रखा है, square of smaller number is 8 times, square of smaller number be 8 times the larger number, ठीक है। अब भाई मुझे स्मॉलर नंबर नहीं पता बच्चों, लेकिन क्या बोल रखा है उसने, according to question smaller number, number का स्क्वायर, देखो देखो ध्यान से देखना, equal to, equal to 8 times, 8 गुना किसका, 8 टाइम्स किसका, लार्जर नंबर। लार्जर नंबर है क्या, पहले मैं लिख देता हूँ 8 टाइम्स द लार्जर नंबर, ठीक है सर हमें बिल्कुल चीजें समझ में आ गई। स्मॉलर नंबर, स्मॉलर नंबर का स्क्वायर, स्मॉलर नंबर का square equal to 8 times the larger number, 8 गुना, 8 तो लिख दिया, 8 टाइम्स, 4 टाइम्स मतलब 4 मल्टीप्लाई होगा, 5 टाइम्स मतलब 5, 8 टाइम्स द लार्जर नंबर। और लार्जर नंबर है क्या, एक्स है, एक्स रख दो यहाँ पे। तो बच्चों एक तरीके से देखा जाए ये हमारा, अब इसने देखो क्या बोल रखा है, देखो कई टीचर्स क्या करेंगे यहाँ पे ये स्क्वायर को स्क्वायर रूट बना देंगे, लेकिन इसने क्या बोल रखा है, difference of square of two number, two number का स्क्वायर कितना दे रखा है 180। जाहिर सी बात है, जाहिर सी बात है क्या करोगे इसके अंदर, एक तरीके से करोगे क्या इसमें, भाई हम स्मॉलर नंबर माइनस करते हैं लार्जर नंबर या लार्जर नंबर माइनस करेंगे, भाई जाहिर सी बात है हमारा जो आंसर है पॉजिटिव है, तो डेट मीन्स लार्जर नंबर, तो लार्जर नंबर का स्क्वायर माइनस में स्मॉलर नंबर का स्क्वायर। इसलिए समझ में आई चीजें, मैं क्यों इसको कन्वर्ट नहीं करा रहा था रूट के अंदर, क्योंकि जरूरत ही नहीं है। का स्क्वायर मुझे कितना दे रखा है 180। चीजें समझ में आ गई, बिल्कुल बिल्कुल सर समझ में आ गई। लार्जर नंबर मेरा है कितना भाई, लार्जर नंबर एक्स है तो एक्स का स्क्वायर माइनस में स्मॉलर नंबर कितना है उसका स्क्वायर 8x है, डायरेक्ट 8x, पता चले तुम रूट में करके, इक्वल टू हमारा कितना हो जाएगा 180। इसको बुला लो इधर, आ जाओ 180, 8x माइनस का 180 इक्वल टू 0। चीजें समझ में आ रही है? तो बच्चों 180 हमारे पास ऐसे दो नंबर कौन से हैं भाई, एक्स नंबर Number equal to root number equal to root number equal to root में नंबर इक्वल टू रूट में एट एक्स हो जाएगा, इक्वल टू रूट में एट एक्स हो जाएगा, इक्वल टू रूट में एट एक्स हो जाएगा, में एट एक्स हो जाएगा, में एट एक्स हो जाएगा, है ना, एक्स हो जाएगा, है ना, यही होगा ना, है ना, यही होगा ना, है ना, यही होगा ना, तो रूट में, है ना, यही होगा ना, तो रूट में एट एक्स होगा ना, तो रूट में एट एक्स होगा ना, तो रूट में एट एक्स कितना है एट्टी, तो रूट में एट एक्स कितना है एट्टी, तो रूट में एट एक्स कितना है एट्टी, एट एक्स कितना है एट्टी, एट कितना हो जाएगा एट्टी, कितना हो जाएगा एट्टी, कितना हो जाएगा वन फोर्टी फोर, कितना हो जाएगा वन फोर्टी फोर, तो कितना हो जाएगा ट्वेल्व। आई चाहिए समझ में, ठीक है, आगे बढ़े। आसान लगा, आसान लगा बच्चों, आसान लगा तो comment सेक्शन में कर, comment करो और बस फोड़ के आओ एग्जाम में। मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे तुम्हें एग्जाम में जो चाहिए, एग्जाम में मतलब क्वेश्चन देख के तुम ये बोल दो ये ऐसे क्वेश्चन दिए क्यों थे, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड आने चाहिए, मतलब हंड्रेड परसेंट आना चाहिए एक तरीके से देखा जाए। हंड्रेड का तो जवान ही चला गया, ठीक है। अब आते हैं बच्चों ट्रेन वाले क्वेश्चन, अभी मैंने कराया था फर्स्ट ही एक्सरसाइज में, ठीक है। देखो ट्रेन ट्रेवल कर रही है, दो हम चार्ट बनाएँगे, सर आपने बता दिया, अब हम चार्ट ही बनाएँगे, इस चार्ट से बिल्कुल क्लियर हो जाएगी चीजें, मतलब डायग्राम बनाएँगे सर, डायग्राम बना के हम बिल्कुल इस क्वेश्चन को इजी कर देंगे। देखो ट्रेन ट्रेवल कर रही है one three sixty kilometre at a uniform speed, ठीक है भाई, स्पीड, स्पीड कांस्टेंट है थ्री सिक्सटी किलोमीटर, अगर यूनिफॉर्म स्पीड में जा रही है तो भाई स्पीड हम क्या ले लेंगे, यहाँ पे दो, दो स्पीड है, एक तो नॉर्मल स्पीड है, सर आपने बताया था हमें याद है, आप मत बताओ हम आंसर बता देंगे। एक नॉर्मल स्पीड है, एक क्या है, एक क्या है, एक speed more than normal speed है, ऐसी स्पीड जो कि नॉर्मल स्पीड से ज्यादा है, speed more than, speed more than normal speed, भाई ऐसी स्पीड जो कि नॉर्मल स्पीड से ज्यादा है, ठीक है। आ गई चीजें समझ में। भाई नॉर्मल स्पीड को हम क्या ले लेते हैं, let normal speed be x, normal speed कितनी बच्चों ले ली हमने, एक्स किलोमीटर पर आवर, ठीक है सर। और मोर देन नॉर्मल स्पीड, अब भाई इसने कितनी स्पीड बढ़ा ली, if speed had been 5 kilometre per hour more, अगर हम नॉर्मल स्पीड से 5 किलोमीटर और तेजी से जाते हैं, न्यू स्पीड क्या हो जाएगी भाई, न्यू स्पीड क्या हो जाएगी, न्यू स्पीड जो हमारी हो जाएगी Speed equal to normal speed क्या थी, x, लेकिन x से ज्यादा, मतलब हम 100 की रफ्तार से जा रहे थे, अब 5 किलोमीटर और बढ़ा लिया, क्योंकि हाईवे पे क्या है 120 किलोमीटर की स्पीड लिमिट रहती है, तो हम बढ़ा सकते हैं, हमने 20 बढ़ा ली, चलो तो 100 थी पहले तो x प्लस में 20 हो जाएगी, सेम यहाँ पे x थी तो x प्लस में 5 किलोमीटर पर आवर। सर हमें, हमें क्या दे रखा है बच्चों यहाँ पे, डिफरेंस क्या दे रखा है टाइम का, हम टाइम, तो जाहिर सी बात है जब डिस्टेंस सेम है भाई, डिस्टेंस यहाँ पे भी हमें नॉर्मल स्पीड से जाएँगे तब भी उतनी कवर करनी है 360 किलोमीटर, और यहाँ पे भी जाएँगे तो डिस्टेंस हमारा कितना है 360 किलोमीटर। टाइम का डिफरेंस आ रहा है, अगर इसको देखते हैं हमारा डिफरेंस क्या आ रहा है टाइम का, टाइम क्या है 1 घंटे है, लेकिन 1 घंटे आया कैसे, अगर हमें नॉर्मल स्पीड, इस देखो टाइम इक्वल टू कितना हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो डिस्टेंस कितना है हमारा 360 अपॉन स्पीड एक्स है, और यहाँ पे जो दूसरा टाइम है हमारा भाई टाइम इक्वल टू कितना हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड 360 अपॉन में एक्स प्लस 5। अच्छा बच्चों ये बताओ किसमें से किसको माइनस करोगे, किसमें से किसको माइनस करोगे, इसको हम ले लेते हैं टी वन, इसको ले लेते हैं टी टू। जाहिर सी बात है अगर नॉर्मल स्पीड से जा रहे हैं तो हमारे पास हमें को टाइम ज्यादा लगेगा, और अगर हम, अगर हम इतनी स्पीड बढ़ा लेते हैं तो टाइम कम लगेगा, तो ज्यादा में से कम माइनस करेंगे ना। हाँ अब समझ में आया, पता चले कम में से कम माइनस, कम में से ज्यादा माइनस करो, तो 360 अपॉन में x माइनस में 360 अपॉन में x प्लस 5। मेरी इक्वेशन क्या बन गई अगर तरीके से लिखूं तो ये, ये प्रॉपर, अरे इसको इरेज करके यहाँ लिख देते हैं इक्वल टू 1। बच्चों तुमने देखा ये भी टाइम है, ये दोनों भी टाइम है, तो टाइम टाइम का रिलेशन है यहाँ पे, आई चाहिए समझ में। अब ये बच्चों करना और मुझे comment सेक्शन में बताना इसका आंसर क्या है। बिल्कुल क्वेश्चन बिल्कुल इजी बना दिया मैंने डायग्राम के थ्रू, ठीक है बच्चों, ऐसे स्प्लिट करके डायग्राम मैंने बनाया और बिल्कुल इजी हो गया। सर ये इतना इजी हो गया समझो, ठीक है। आ जाओ बच्चों नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो बच्चों आप देख रहे हैं ये क्वेश्चन जो है हमारा, देखना कलर चेंज कर लेता हूँ भाई, इसको भर भर के लाइक्स मिलना चाहिए इस क्वेश्चन को। तो भाई इसको करने में टीचर बहुत ज्यादा टाइम लगा, मतलब ब-, थोड़ा लॉन्ग बताते हैं, देखना बच्चों मैं थोड़ा बताने की कोशिश करूंगा, शॉर्ट बताने की कोशिश करूंगा। देखो शॉर्ट तो वैसे कोई चीज नहीं होती, बट एक तरीके से देखा जाए अगर हम कुछ स्टेप्स को ऑर्गेनाइज तरीके से लिख देते हैं तो डेफिनेटली वो थोड़ा शॉर्ट हो जाएगी चीजें, ठीक है। ठीक है, थोड़ा एग्जामिनर की तरफ से भी उसको ले लगेगा कि भाई उसने स्मार्टनेस करा है इस क्वेश्चन के अंदर, स्मार्ट वर्क करा है इस क्वेश्चन के अंदर डेफिनेटली। देखना बच्चों, two water tap together can fill a tank in 398, अरे ये 398 नहीं है बच्चों, ये तो ये नाइन थ्री बाई एट, अरे प्रिंटिंग वाले कर देते हैं थोड़ा, कोई दिक्कत नहीं है भाई, अपने जैसे ही बच्चे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हो जाता है। The tap of larger, uh, the tap of larger diameter take 10 hour less than the smaller one to fill the tank separately. ठीक है, अगर जो टैप है लार्जर वन जिसका, जिसका डायमीटर बड़ा है, देखो भाई मैं डायग्राम बनाता हूँ तब तुम्हें थोड़ा ज्यादा क्लियर होगा। ठीक है, ये टैंकी बना दी मैंने बच्चों, बहुत ध्यान से देखना। इसके अंदर दो तरीके के नलके हैं, बहुत ध्यान से देखना। एक तो जो पतला है जिसका डायमीटर, ठीक है, और एक जिसका डायमीटर बड़ा है, ठीक है, जिसका डायमीटर बड़ा है, हाँ ठीक है, आगे चीजें समझ में। ओके सर, आपने क्या बताया, क्या मस्त डायमीटर डायग्राम बनाई थी। ठीक है, ये फिल कर रहे हैं बच्चों, इसको फिल कर रहे हैं। ठीक है, चीजें समझ में आ रही है सर, हम डायग्राम बनाएँगे, पेपर में भी ऐसे बनाएँगे, एग्जामिनर को खुश कर देंगे हम बिल्कुल, ताकि फुल मार्क्स दें। ठीक है, अब देखो टू दोनों मिला के ना बच्चों वो कितने घंटे ले रहे हैं, अगर देखा जाए ये मिक्स्ड नंबर है, इसको प्रॉपर नंबर में चेंज करेंगे तो 75 पॉइंट में 8 आवर्स ले रहे हैं, दोनों मिला के, दोनों मिल जाए ना तो इतने ले रहे हैं। If tap of larger diameter take 10 hour less than, जाहिर सी बात है भाई जिसके अंदर से ज्यादा पानी आएगा वो जल्दी भर देगा, वो 10 आवर लेस ले रहा है। अगर हम छोटे वाले की बात करें तो डिपेंड किसके, बड़ा वाला किस पे डिपेंड कर रहा है, देखो बड़ा वाला जो है ना, बड़ा वाला नल किस पे डिपेंड कर रहा है, क्योंकि ये 10 घंटे कम ले रहा है किससे, छोटे वाले से, तो इसकी वैल्यू किस पे डिपेंड है, छोटे वाले पे। तो हम स्टार्टिंग कहाँ से करेंगे सर, आपने बोला था जिस पे सारी चीजें डिपेंड करें, तो छोटे वाले को क्या ले लेंगे, एक्स, अरे यार ये गिर गया, ठीक है, छोटे वाले को क्या ले लेंगे, एक्स। तो let time taken, let time taken by smaller diameter tap, smaller diameter tap कितना है, एक्स, कितना ले लिया हमने, एक्स ले लिया। ठीक है, तो कितने आवर, सॉरी कितने आवर ले लिया, एक्स आवर ले लिया। ठीक है सर, समझ में आ गई चीजें। बच्चों ये टाइम है, ये एक्स घंटे ले रहे हैं। मान लो बच्चों तुम स्कूल जाने के लिए एक्स घंटे ले रहे हो, स्कूल जाने के लिए एक्स घंटे ले रहे हो, हमें नहीं पता, लेकिन एक घंटे में कितना टाइम लोगे, वन अपॉन एक्स हो जाएगा बच्चों। आई चीज समझ में, उसका रेसिप्रोकल कर दो। तो मैं यहीं पे, यहाँ पे यही करता हूँ, लेट टाइम, एक घ-, एक एक घंटे का निकाल लेता हूँ मैं, let time taken by smaller, smaller tap diameter equal to let time taken by smaller tap diameter in 1 hour, in 1 hour equal to एक घंटे में कितना हो जाएगा, 1 अपॉन में x। नहीं आई चीज समझ में, दोबारा समझ लेना, दोबारा समझ लो भाई। हमने क्या करा, हमने क्या करा बच्चों, ध्यान से देखना। तुम अपने यहाँ से स्कूल में x घंटे में पहुँचे, हमें नहीं पता कितने घंटे में, हमें नहीं पता कितने घंटे में, लेकिन एक घंटे की बात करें तो कितना हो जाएगा, 1 अपॉन एक्स, 1 अपॉन एक्स ही तो होगा, ठीक है। आओ अब एक तरह से देखा जाए हमारा क्या हो जाएगा, लेट, अब हम बड़े वाले बोतल, अ, बड़े वाले टैप का निकालते हैं, let time taken, let time taken by larger diameter, larger diameter tape, tap, sorry tap, tape निकल रहा है इन 1 आवर। भाई जाहिर सी बात है वो कितने ले रही है, 10 घंटे कम ले रही है, किससे, स्मॉलर टेप से, टैप से। तो स्मॉलर टैप कितना लेता था, x माइनस में 10 1, ये आ गया मेरा, ठीक है। ये मेरा टाइम आया बच्चों, दोनों का टाइम निकाल लिया, लेकिन दोनों को भरने में कितना टाइम लग रहा है यार, दोनों को भरने में कितना टाइम लग रहा है, 9 8, मतलब एक तरह से देखा जाए ये टोटल टाइम लग रहा है, तो एक घंटे में कितना लगेगा, इसका भी रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल। तो यहाँ पे बच्चों आ जाएगा एक तरीके से देखा जाए time taken by both time, इसको ना थोड़ा डार्क कर देता हूँ, time taken by, by both, both tap in 1 hour, in 1 hour. तो जाहिर सी बात है हमारा अगर टोटल टाइम कितना है 75 पॉइंट में 8, तो एक घंटे में क्या हो रेसिप्रोकल हो जाएगा भाई, 75 पॉइंट में 8 का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, 8 अपॉन में 75, 8 अपॉन में 75 क्या आवर। क्या बात है सर, क्या बात है। अब क्या है, इन दोनों का, इन दोनों को मिला के बच्चों, इन दोनों को मिला के हमें क्या दे रखा है, अगर हमने देखा जाए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन तो 1 अपॉन में x ये टैप प्लस में 1 अपॉन में जो बड़ी वाली टैप है 1 माइनस में 10 इक्वल टू दोनों कितना टाइम ले रहे हैं, 8 अपॉन में 75। ये आ गया बच्चों ये इक्वेशन। अब मुझे पता है कॉन्फिडेंस है ये इक्वेशन तुम बना लोगे, ठीक है, ठीक है बच्चों। इसका देना आंसर मुझे comment सेक्शन में। अब चलते हैं बच्चों आगे। क्या बात है बच्चों, आई चीज समझ में?
है, मजा आ रहा है ना क्वेश्चन करने में, है? तो भाई ज्यादा से ज्यादा जितना सब्सक्राइब हो सके अच्छी बात है, मुझे भी इतनी मोटिवेशन मिलेगी, रात में तुम्हारी वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। अब आ जाओ, ये क्वेश्चन बच्चों हम कर करके अब हो चुके हैं तंग, क्यों? तीन बार कर चुके हैं हम। एन टू ट्रेवल इतना, अब इसने पैसेंजर ट्रेन बना, ट्रेन टू ट्रेवल इतना, अब इसने पैसेंजर ट्रेन बना दिया और क्या बना दिया तुम्हारा एक्सप्रेस ट्रेन। हम बच्चों डायग्राम से करेंगे ऐसे क्वेश्चन, हम नहीं करने वाले, ठीक है। डिस्टेंस सेम ही है, दो पटरी पे दो ट्रेन जा रही है, एक एक्सप्रेस ट्रेन जा रही है, एक, एक हमारी जा रही है पैसेंजर ट्रेन। अरे तुमने देखा हो पैसेंजर ट्रेन तो वैसी लेट चलती है, नहीं अब तो स्पीड की ट्रेन, ट्रेन की स्पीड से अच्छी हो गई बच्चों, नो डाउट। हाँ ये हो गया हमारा 132 किलोमीटर डिस्टेंस है इन दोनों के बीच में, मसूरी, मसू-, मैसूर एंड बेंगलोर के बीच की दूरी है। ये तो सेम रहेगी ना भाई, पैसेंजर ट्रेन जा रही है वो भी इतने वो भी इतना डिस्टेंस कवर करेगी, एक्सप्रेस जा रही है वो भी, लेकिन एक्सप्रेस कम, कम टाइम लेगी, है ना। हाँ कई ब-, कई बच्चे ये बोल देंगे सर ये क्या नाम है टाइम ज्यादा लेगी, है ना, पैसेंजर वो डिस्टेंस ज्यादा लेगी। अरे डिस्टेंस नहीं बच्चों, टाइम, टाइम ज्यादा लेगी। हाँ पता चल रहा है तुम अलग ही अपनी, अपनी, अपनी थ्योरी बना रहे हो। हम डायग्राम से करेंगे, देखना बच्चों, पैसेंजर ट्रेन और हमारा क्या है एक्सप्रेस ट्रेन, एक्सप्रेस ट्रेन, ठीक है। अब एक तरीके से देखा जाए हमारा जो पैसेंजर ट्रेन है, हमारा यहाँ पर डिस्टेंस तो पहले दोनों का सेम है, डिस्टेंस कितना ट्रेवल करेंगी, पैसेंजर ट्रेन भी 132 किलोमीटर और हमारा डिस्टेंस जो एक्सप्रेस भी करेगी 132 किलोमीटर। आगे चीजें समझ में सर आगे बताइए, ठीक है। अब ये बोल रहा है, ये बोल रहा है बच्चों इसका हम स्पीड ले लेते हैं x, let the speed of, speed of passenger train, passenger train PT लिख दो बच्चों, of PT passenger train equal to x kilometre per hour. अब यहां पे आ जाओ, let, let the speed of, speed of express train ET लिख दूं, कितना हो जाएगा, कितना ज्यादा ले रही है वो, more than the passenger train. Average speed of express train, उसकी स्पीड कितनी बढ़ जा रही है भाई, अगर ये 100 की स्पीड में चल रही है तो ये 11 किलोमीटर पर आवर की स्पीड ज्यादा ले रही है उससे, तो ये एक तरीके से देखा जाए x प्लस में 11 किलोमीटर पर आवर। सर समझ में आ गया, हमें तो समझ में आ गया, ठीक है। Find the average speed of two train, इन दोनों का डिफरेंस दे रखा है बच्चों, कितना है 1 आवर का, मतलब एक घंटे की आगे पीछे, आगे पीछे पहुंचते हैं। हाँ जैसे कि अगर देखा जाए शताब्दी और, और हमारा एक्सप्रेस ट्रेन एक घंटे की बस, उनका एक दो, एक डेढ़ घंटे का रहता है आगे पीछे, ठीक है। हाँ खाने पीने का भी रहता है, ठीक है, हाँ समझ में आ गई चीजें। तो एक तरीके से देखा जाए भाई ट्रेन का एक घंटे कम ले रही है, तो जाहिर सी बात है कौन सी ट्रेन से किसका टाइम माइनस, ये टाइम है, फिर से वही आ गया, ये टाइम अगर देखा जाए, हम इसके अंदर जो निकालते हैं, हम यहाँ पे टी टू टी वन निकाल लेते हैं, तो टाइम क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, तो 132 अपॉन में एक्स, और यहाँ पे टाइम टी टू क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, तो 132 अपॉन में स्पीड कितनी है, एक्स प्लस वन। आई चाहिए समझ में? तो बच्चों यहाँ पे हम क्या करेंगे, किससे माइनस करेंगे, ज्यादा वाली, जाहिर सी बात है जो ज्यादा टाइम ले रही है, तो 132 अपॉन में एक्स माइनस में 132 अपॉन में एक्स प्लस वन। अब इसको सॉल्व करना बच्चों, ये हमारी बन गई है equation, this will become our equation. तो मुझे बताना एक्सप्रेस की क्या स्पीड है, मुझे बताना पैसेंजर ट्रेन की क्या स्पीड है, comment सेक्शन में जरूर बताना, ठीक है। तो I hope ये चीज आपको चीजें समझ में आई आ गई होगी डायग्राम से ज्यादा अच्छे तरीके से, ऐसे अपने पेपर में बनाना। अब इसने देखना, देखो बच्चों, sum of area of two square is 468 meter square. If difference of their perimeter is 24 meter, find the side of the square. देखना बच्चों, हम बनाएंगे डायग्राम, ठीक है, डायग्राम बनाते हैं, दो स्क्वायर्स ले लेते हैं, sum of two area of square. भाई एक स्क्वायर ले लेता हूं मैं, छोटा ले लेता हूं, एक स्क्वायर ले लिया मैंने छोटा, एक स्क्वायर ले लिया बच्चों बड़ा, क्योंकि इसने बोले ही दो स्क्वायर है, ठीक है। ये थोड़ा रेक्टेंगल टाइप का बन गया, कोई दिक्कत नहीं है। देखो sum of area of two square is 468 metre, it difference of their perimeter. बच्चों देखो पैरामीटर किस पे डिपेंड होता है, साइड पे, हमें साइड तो पता नहीं है। मैं इसका साइड ले लेता हूँ छोटे वाले का ए और बड़े वाले का बड़ा ए, लेकिन उसने बोला, लेकिन किसी ने बोला भाई सर आपको कैसे पता कि एक छोटा स्क्वायर है एक बड़ा स्क्वायर है, दोनों सेम भी तो हो सकते हैं। अरे बच्चों अगर दोनों सेम होते तो जीरो नहीं हो जाता इनका पैरामीटर का डिफरेंस। हाँ अब समझ में आई चीजें, चलो ठीक है। Let, let the side of first square, ये फर्स्ट स्क्वायर है, ये सेकंड है, इस टाइप से बनाओगे तो तुम्हारे बच्चों एग्जाम में मार्क्स भी सही आएंगे। Let, let the side of first square, पहले स्क्वायर की जो साइड है ए मीटर है, ए मीटर ले लेते हैं, ठीक है। And let, let the side of second square, जैसे फिगर में दे रखी है, इक्वल टू बड़ा एक, बड़ा ए मीटर, ठीक है। आई चीज समझ में बच्चों। अब एरिया, तो area of, area of first square, area of first square बच्चों जब एरिया हमें साइड रखा है तो एरिया क्या होता है, साइड साइड इंटू साइड, तो ए का स्क्वायर हो जाएगा ए स्क्वायर मीटर, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, area of second square, area of second square कितना हो जाएगा बच्चों, भाई साइड इंटू साइड इसका ए का स्क्वायर हो जाएगा, डेट मीन्स हमारा ए का स्क्वायर इंटू में एम। चीजें समझ में आ रही है, ठीक है। अब इसने क्या बोल, अब पेरीमीटर देखा जाए बच्चों, पेरीमीटर अगर हम देखते हैं यहाँ पे देखना भाई, perimeter, perimeter of first square equal to क्या हो जाएगा हमारा फोर ए छोटा मीटर, और यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों, perimeter of, perimeter of second square equal to, ये क्या चेंज हो रहा है कलर, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, इक्वल टू हमारा हो जाएगा four A M metre, four A metre. अब इसने बोल रखा है according to question difference of their perimeter is 24, ठीक है। तो डिफरेंस तो मैं क्या करता हूँ, फोर ए माइनस में फोर छोटा ए इक्वल टू क्या दे रखा है 24 मीटर, फोर कॉमन निकालता हूँ तो हो जाएगा बड़ा ए माइनस में छोटा ए इक्वल टू, डिवाइड करेगा फोर यहाँ पे जाएगा तो सिक्स मीटर हो जाएगा बच्चों। ये मेरी पहली इक्वेशन है। अब इसने बोल रखा है, ध्यान से देखना बच्चों, sum of area, sum of area of two square is sum of area of square, तो area of first square plus में एरिया ऑफ सेकंड स्क्वायर, तो इसको मैं लिख सकता हूँ भाई एरिया ऑफ ए का स्क्वायर प्लस में छोटे ए का स्क्वायर इक्वल टू मुझे दे रखा है 468 मीटर का स्क्वायर। मेरे पास कमी किसकी है, मैं क्या करता हूँ इसमें से छोटे ए की वैल्यू उठा के यहाँ डाल देता हूँ, तो ए की वैल्यू इक्वल टू सिक्स प्लस में ए, ये जादू हो रहा है, कलर ही चेंज हो रहा है, ठीक है। इसको मैं पुट कर देता हूँ, इसको ले लेता हूँ इसको एक सेकेंड, तो ए की वैल्यू पुट कर देता हूँ मैं, पुट इन इक्वेशन सेकेंड, इसको वैल्यू को पुट करता हूँ, तो मेरा हो जाएगा ये ए का स्क्वायर प्लस में छोटे ए का क्या है सिक्स प्लस में ए का square equal to four sixty eight, तो ये हो जाएगा ए का स्क्वायर प्लस में आइडेंटिटी लगेगी थर्टी सिक्स प्लस में ट्वेल्व ए प्लस में ए का स्क्वायर इक्वल टू मारा जाएगा फोर सिक्सटी एट। ओके, मैं अपनी तस्वीर यहाँ कर देता हूँ बीच में। अब आ जाओ, इसको मैं यहाँ सॉल्व करता हूँ ऊपर, तो ये हो जाएगा हमारा टू ए का स्क्वायर, ठीक है बच्चों, प्लस का ट्वेल्व ए, इधर को बुलाते तो ये माइनस का हो जाएगा हमारा फोर सिक्सटी इक्वल टू जीरो।
माइनस का four thirty, sorry four thirty equal to zero. मैं कलर सिलेक्ट कर लेता हूँ बच्चों। तो ये अगर मैं देखा जाए, मैं इसको डिवाइड करता हूँ बच्चों, four thirty two, sorry sorry four thirty two, अगर मैं इसको डिवाइड करता हूँ टू से तो हो जाएगा ए का स्क्वायर प्लस में मेरा क्या हो जाएगा सिक्स ए माइनस में टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व इक्वल टू। तो एक तरीके से देखा जाए बच्चों मेरा आ गया टू हंड्रेड सिक्सटीन। अब इसको आप सभी को फैक्टराइजेशन करना है या डी के मेथड से निकालो, मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे यहाँ पे ए चाहिए, जो भी वैल्यू आएगी, और छोटा ए चाहिए, ठीक है। और मुझे comment सेक्शन में जरूर बताना इसका आंसर क्या है। तो आई होप बच्चों आपको डायग्राम के थ्रू, जो जिस टाइप से मैंने बताया पहली बार यूट्यूब पे डायग्राम के थ्रू, ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स ज्यादा से ज्यादा क्लियर हो, तो आई थिंक आपको चीजें समझ में आई होगी, ठीक है। ओके, तो अब करते हैं कंटिन्यू एक्सरसाइज 4.4। ओके, और इसको जितना एक्साइटेड हो सक-, हो सके उस टाइप से पढ़ के देखिए बच्चों, और अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने की कोशिश करिए।